बच्चों, आज हम कक्षा आठवीं में हिंदी विषय को लेकर एक जीवन परिचय लेंगे, जो पन्ना नंबर 103 के ऊपर दिया गया है। जीवन में कई बार हम अनेक व्यक्तियों का जीवन परिचय प्राप्त करते हैं, जैसे खिलाड़ी हो, अभिनेता हो, लेखक हो, कवि हो, क्रांतिकारी हो, समाज सेवक हो, ऐसे कई महान व्यक्तियों के हम क्या करते हैं, जीवन परिचय देखते हैं। इसी प्रकार आज भी पाठ नंबर चौदह जीवन परिचय, जिनका नाम है Subramanya Bharti. तमिल भाषा के कवियों में Subramanya Bharti का स्थान बहुत ऊंचा है। तमिल भाषा में, तमिलनाडु में जो तमिल भाषा बोली जाती है उसमें Subramanya Bharti का स्थान बहुत ही ऊंचा है। उन्होंने अपने समय की आशा अभिलाषा को अपनी ओजस्वी वाणी द्वारा घर घर में पहुंचाया। उन्होंने तमिल भाषा में उन्होंने अपनी जो इच्छा थी, विचार थे, अभिलाषाएं थी, अपनी ओजस्वी वाणी से, मृदु वाणी से घर घर तक पहुंचाया। तमिल भाषा के राष्ट्र कवि माने जाते हैं। तमिल भाषा भाषी ही नहीं, पूरे भारतवासी उनकी रचनाओं को बड़े चाव से पढ़ते हैं। तमिल भाषी ही व्यक्ति नहीं, जिन्हें ज्ञात हो, राष्ट्र कविता के बारे में जानकारी हो, पूरे भारतवासी के लोग, भारतवर्ष के लोग उनके साहित्य को जानने का प्रयास करते, पढ़ते थे बड़े चाव से और बड़े प्यार से। महाकवि भारती का जन्म मद्रास प्रदेश यानी आज का तमिलनाडु में हुआ। तिरुनेलवेली गांव में वर्ष अठारह सौ बयासी में सितंबर माह में उनका जन्म हुआ। देखो, मद्रास प्रदेश यानी तमिलनाडु गांव के तिरुनेलवेली गांव में अठारह सौ बयासी सितंबर में उनका जन्म हुआ। उनके पिता का नाम चिन्ना स्वामी अय्यर। देखो, उनके पिता का नाम क्या था? चिन्ना स्वामी अय्यर। उनकी माता का नाम लक्ष्मी अम्माल था। लक्ष्मी अम्माल उनकी माता का नाम। सुब्रमण्यम को बचपन में प्यार से सब सुबैया कहते। सुबैया बचपन से ही महान और प्रतिभाशाली थे। प्रतिभाशाली यानी होशियार, बुद्धिमान। पढ़ने लिखने में तो बहुत तेज थे। तेज यानी गति थी उनके, उनके पास विद्या बहुत ही तेजी से वो आत्मसात करते थे उस बात को। उनकी संगीत में भी, उन्हें संगीत में भी रुचि थी। कहते हैं कि सात वर्ष की आयु में ही वे कविता करने लगे और ग्यारह वर्ष के होते होते वे अच्छी कविताएं भी बनाने लगे। देखो, ग्यारह वर्ष के होते होते उन्हें अच्छी कविताएं बनाई और सात वर्ष की उम्र में उन्हें कविता लिखना शुरू किया। आज हम लिखने का प्रयास करते हैं, वो कविताएं रचते थे।
उनके साथी कविताएं सुनकर बहुत प्रसन्न होते और उनके साथ पढ़ने वाले जो भी उनके मित्र थे, लोग थे, उनको मानने वाले, उनको उनकी कविताएं बहुत ही प्रसन्न यानी आनंदित करती थी। कुछ ही समय में कविता पारखी भी उनकी प्रतिभा की प्रशंसा करने लगे। कुछ समय में कविताओं को जानने वाले पारखी यानी जौहरी जो होता है ना, रत्न पारखी, उसी प्रकार साहित्य में भी पारखी लोग होते हैं। कविता को लेख लेखन को जानने के लिए, जांचने के लिए ऐसे भी लोग उनकी प्रशंसा करने लगे, स्तुति करने लगे। उन दिनों एट्टपुरम के राजा उन दिनों एट्टपुरम के राजा साहित्य प्रेमी तथा संगीत के प्रेमी थे। उनकी सभा में तमिल भाषा के बड़े बड़े विद्वान थे। उन्होंने सुबैया की कविताओं की प्रशंसा सुनी तो ससने बुला भेजा। दरबार में लोग उनकी कविताएं सुनकर मुग्ध हो गए। परीक्षा में सुबैया खरे उतरे। जब उनको एट्टपुरम के राजा जो संगीत प्रेमी थे उनके दरबार में उन्हें बुलाया गया, बड़े बड़े विद्वान वहां पर आए थे। उन्होंने सुबैया की कविताओं की प्रशंसा सुनी, ससने उन्हें बुला भेजा। दरबार में लोग उनकी कविताएं सुनकर मुग्ध हो गए। परीक्षा में सुबैया खरे उतरे। राजा ने प्रसन्न किया। उनकी कविताएं सुनकर सब लोग मुग्ध हो गए। परीक्षा में सुबैया खरे उतरे। राजा ने प्रसन्न होकर समस्त विद्वानों के सामने बाल कवि सुबैया को भारती की उपाधि से विभूषित किया। भारती उस समय केवल ग्यारह वर्ष के थे। राजा ने उन्हें प्रसन्न होकर समस्त विद्वानों के सामने बाल कवि सुबैया भारती की उपाधि से विभूषित किया, यानी उन्हें प्रदान की। भारती उस समय केवल ग्यारह वर्ष के थे। वर्ष अठारह सौ छियानवे में भारती का विवाह चेल्लम्मा के साथ हुआ। देखो, अठारह सौ छियानवे में उनका चेल्लम्मा के साथ विवाह हो गया। उनके बाद उनका एक वर्ष के बाद उनके पिता का स्वर्गवास हो गया। असामयिक अचानक असामयिक दुर्घटना से परिवार का भार भारती पर आ पड़ा। एक ओर अध्ययन की चिंता, दूसरी ओर घर गृहस्थी की भार। ऐसी परिस्थितियों में वर्ष उन्नीस सौ अठारह सौ अट्ठानवे में काशी चले गए। वहाँ उन्होंने संस्कृत और हिंदी का गहन अध्ययन किया। अठारह सौ अट्ठानवे में वे काशी चले गए। वहाँ उन्होंने संस्कृत और हिंदी का गहन अध्ययन किया और वर्ष 1901 में उन्होंने प्रयाग से मैट्रिक की परीक्षा पास की। देखो, वर्ष 1901 में उन्होंने क्या किया, प्रयाग विश्वविद्यालय से मैट्रिक की परीक्षा पास की। उस समय तक वे दर्जनों कविता रची और इसी समय उन्होंने दर्जनों कविता रची थी। इस तरह से आज हमने Subramanya Bharti जी के जीवन पर कुछ हिस्से का अध्ययन किया। आगे की जानकारी आगे की ताशिका के समय करेंगे। यहाँ पर रुकते हैं हम। धन्यवाद।